TGT और PGT के लगबग सभी विषयों की कच्छाएं आज से संस्थान में प्रारंब हो रही हैं जिसमें Math विषय का सेडियोल आज 21 अक्टूबर से है कुछ कच्छाएं कल 22 अक्टूबर से प्रारंब होगी कुछ कच्छाओं के लिए हमने आपको बता रखा है कि उनकी स्टार्टिंग हम लोग कुछ दिनों के बाद से प्रारंब करेंगे हमने आपको जो एक्सेडियोल प्रवाइट किया था पिछले कुछ दिनों से आपने देखा था कि संस्थान में गतिविधिया टेजटी पेजटी को लेकर चल रही थी हमने एक जनरल बैच अनाउंस किया जिसमें अलग अलग बिस्यों में आपने अपने जरूरत के हिसाब से हम पर बहुत ही बरोसा दिखाते हुए संस्थान पर फेद करते हुए आपने अडमी से लिया आपने अपनी जिम्मेदारी निभाई आपने प्रापर वे में अडमी से लिया अपनी एक सीर सुनिस्चित कराई अब हमारी रिस्पॉंसिबिल्टी बनती है संस्थान की responsibility बनती है कि हम आपके उस भरोसे पर खरे उतरे और मैं आपको promise करता हूँ कि जो आपने हम पर भरोसा जटाया है हम सभी उस पर पूरी खरे उतरने की कोसिस करेंगे मैं मैध विशे के साथ आप सभी का स्वागत करता हूँ target with alo का online institute पे और आपको या भरोसा दिलाता हूँ जिस तरह से आपने इतनी दिनों तक आप फेद बनाये रखा है हम लोग उस फेद को तूटने नहीं देंगे और किसी भी इस्थिति में आपके साथ नयाय करने की पूरी कोसिस करेंगे जो हमारे पास एक skill है जो हमारे पास एक knowledge है या जो हम provide करने की अपने अंदर छमता रखते हैं उसका 100% आपको देने की कोसिस करेंगे जो एक proper classes का concept होता है वो आपको हम provide करेंगे हमने पिछले कुछ दिनों से जैसे आपको हमें एक दो lecture dummy आपको provide किये जिसमें मैंने कुछ concept algebraic start भी किया TGT और PGT को लेकर के मैंने एक आक model paper भी solve करवाया I hope आप सभी ने चीजों को समझा और कैसे क्या procedure होगा उसको apply करने का पूरा process आपने clear किया आज से जब बचक अच्छा हैं scheduled हो जाएंगी तो वहाँ पर आपको proper वह topic वहीं से start होकर कि उसके आगे की चीजों को proper way में start किया जाएगा जो की batch का concept होगा public platform पर भी हम बीच बीच में मिलते रहेंगे कुछ classes आपको हम provide करते रहेंगे जिसमें हम आपको कुछ हो सकते concept या कुछ हम practice के through आप से introduce होते रहेंगे तो आज भी मैंने एक ऐसे ही important topic को आपकी इस batch में start किया है जिसका एक importance TGT और PGT दोनों पर इच्छाओं में होता है आप thumbnail पे भी देख चुके होगे कि मैंने matrices को आपके सामने introduce करने की कोशिज करिए matrices 10th standard से ही start हो जाता है लेकिन इसका जो involvement होता है वह लगभग आपके higher studies में भी होता है आप 12th में भी देखते हैं matrices का बहुत बड़ा रोल होता है किसी भी competitive examinations में भी आप देखते हैं matrices के एक से दो प्रस लगभग आया करते हैं आप कोई भी TGT PGT के model paper को उठा के देखिएगा आपको matrices मतलब आप भी हो के प्रस्म जरूर मिलेंगे मैंने आप भी हो को एक प्रकार से आपके जहन में डालने की कोसिस को ही ले करके इस class को start किया है आप सभी को मैं आज पूरे इसके structure को समझाने की कोसिस करूँगा कि इसमें क्या इसका introduction क्या इसका prospect हो सकता है जो कि हमारी परिच्छाओं से relate करेगा इसके अंतरगत किन-किन बिंदूओं को हमें को focus करना पड़ेगा इस सारी बाते मैं आज किस lecture के माद्यम से आपको बताऊंगा और अगर आप इस पूरे session को continue करते हैं तो आप मान कर चलिए कि आप कुछ ना कुछ जरूर सीखेंगे कुछ ऐसी जनकारियां भी जरूर अरजित करेंगे जो कि वास्तों में आपके लिए required होगी हलाकि हम सभी जब इस background पर हैं जहां पर आप TGT-PGT की preparation कर रहे हैं वह भी math भी से के लिए तो आप में से बहुतों ने graduation math में complete किया है PG किया है, कुछ लोगों ने पिएचडी भी किया है तो बहुत अच्छे लेबल की preparation आपने math को लेकर के की है एक प्रकार से जो basic चीजे हैं जनरल basic भी हाप पे आपको आती ही है लेकिन फिर भी हमारी जिम्मेदारी बनती है कि अगर हम जब भी कोई topic सुरू करेंगे तो हम beginning से start करेंगे मतलब सुने से सुरू करेंगे और उसके सिखर तक पहुचाने की आपको कोसिस करेंगे तो आप पूरा भरोसा रखिए कि आपका जो faith है जो आपने इतनी दिनों से बना के रखा है मैं उस पर पूरा खरा उतरने की पूरा कायम उतरने कायम रोने की पूरी आपको यहां पर एक पूरी जो हमारी जिदनी भी हमारी effort हो सकती मैं उसको रिभाने की कोशिस करूँगा mattresses को मैं समझाने की कोशिस करता हूँ mattresses एक बहुत ही बड़ा application है mathematics का, algebraic section का बहुत ही प्रापर बे में यूज किया जाता है mattresses को मैं थोड़ा सा समझा हूँ अगर हिंदी की बात करें तिसका हिंदी आप व्यू होता है, आप सब जानते हैं आप व्यू का यूज जो किया जाता है उसके लिए सबसे पहले जिनकी responsibility बनती जिन्होंने इस पूरे concept को में प्रवाइट किया उनका नाम यहाँ पर आर्थर गैले था आर्थर कैले आर्थर कैले was the first person who introduced the concept of mattresses मैं भी थोड़ी दिर में आपको mattresses के application या mattresses के प्रियोग के बारे में बताता हूँ कि हम लोग अपनी regular life में daily life में mattresses का कहां पर यूज करते हैं लेकिन उसके पहले इनके बारे में भी जानना जरूर था आर्थर कैले एक बहुत बड़े scientist थे mathematician थे जोन्हें ने इस पूरे structure को provide किया बाद में इस चीज को introduce करने की जिम्बदारी आईसेन बर को भी जाती है जिनों ने और इन दोनों ने अगर देखा जाये तो इसको explain भी किया to part the quantum principle quantum principle की पूरी एक प्रकार से रूपरेखा को present करने के लिए इन्होंने mattresses का यूज किया हलाकि हम लोग general भिहाफ पर जब mattresses को पढ़ते हैं तो कहते है mattresses का जो यूज होता है या इसका जो application होता है to solving a linear system जब एक रैखिक समी करण जो की एक पद के बाद दो पदों पर, तीन पदों पर चार पदों पर इस प्रकार से multiple आप terms पे dependent होता है variable पे dependent होता है उस किसी भी एक linear system को हल करने के लिए, solve करने के लिए हम mattresses का प्रयोग करते हैं किसी भी एक प्रकार के arrangement को प्रदरसित करने के लिए mattresses का प्रयोग करते हैं कोई एक बेवस्ता चाहा है ओक लास में assembly के दौरान बच्चों के सारी arrangement हो गई या railway compartment अपने पूरे seat arrangement को proper way में दिखाने लगा exam हाल में बच्चों के बैठने की पूरी बेवस्ता या classroom में बच्चों के बैठने की पूरी बेवस्ता जिसमें हर एक terms को proper way में consider किया जाता है कि कौन चीज कहां पर placed की गई है इस पूरे arrangement को अगर हम लोग consider करें और भी arrangement का एक proper अगर हम सोरू प्रवाइड करें जो कि एक rectangular format में हो मतलब आयती figure के रूप में हो तो उसी को हम लोग matrix कहते हैं या matrices का एक रूप कहते हैं जो कि एक similar word लगबग matrices से ही बनकर सामने आता है मैं इसकी एक general definition भी देता हूँ कि it is the collection आप numbers added by rows and the column आप इन दो सब्दों के बारे में भली भात अउगत होंगे कि क्या होता है row और क्या होता है column जब भी हम कभी numbers को terms को या values को एक sequence provide करते हैं in the format of the row and column we got the matrices हमें matrix प्राप्त होती है मैं matrix के बारे में थोड़ा सा एक ऐसे arrangement करके मैं आपको चीजों को समझाता हूँ दिखाता हूँ आप लोग थोड़ी सी बाते समझने की कोसिस करिएगा जब भी हम लोग यहाँ पर बात करते हैं row की तो row एक प्रकार का आपको दीखेगा कि horizontal arrangement होता है जब हम चीजों को चैती जहाँ पर प्रे करते हैं सो करते हैं तो उसको हम लोग यहाँ पर row कहते हैं और उसी चीज को अगर हम vertical present करते हैं तो उसको हम लोग column कहते हैं आप अगर classroom की बात करें तो classroom में भी आपने देखा होगा आप दोनों को multiply करते हैं you get the total collection of the class किसी assembly में कितनी total lines बनी हुई है lines को हम लोग यहाँ पर vertical या हम लोग यहाँ पर column कह सकते हैं उस column में कितने row बने हैं मतलब कितने बच्चे हर एक line में खड़े हैं अगर एक proper sequence एक proper schedule बन रहा है उसी के हिसाब से हम लोग यहाँ पर total counting कर सकते हैं मतलब हम लोग यहाँ पर इस arrangement को कुछ इस प्रकार से प्रदर्सित करते हैं एक rectangular frame में एक rectangular frame और के यहाँ पर जड़ेट होता है मैं इसको भी थोड़ी दिर में सब कुछ explain करता हूँ यहाँ पर जो हमारे पास mattresses के elements होंगे मतलब सीधी सी बात है collection अगर बनेगा तो containing some elements मतलब कुछ elements को contain करेगा उन elements की location को दिखाना in row और column का काम होता है like अगर हमने कहा कि हम एक elements ऐसी जगह पे रखने जा रहे हैं जो पहले row में है और पहले column में है तो अगर हम उस elements को A से, X से, P से किसी से भी denote करें तो we can say that this is the X, 1, 1 means row and 1 column मतलब this is at the location of the first row and first column इसी तरह से अब इसी row में अलग-अलग column को read करा जाएगा जैसे कि हम second element अगर जैसे इसी विहाप पर आगे बढ़ें तो first row है लेकिन column कौन सा है? second column है ऐसे अगर और आगे बढ़ें तो first row third column है ऐसे हम लोग बढ़ते चले जाएं तो एक ऐसी position पर पहुँचेंगे जहाँ पर first row पर इनत column हमको fine मिलेगा, मिलेगा, प्राप्त होगा अब हम लोग जैसे first row में थे उसी प्रकार से हम row 2 में चले आए अब हम लोग अगर row 2 में आ जाएं तो देखिए क्या situation बन कर आएगी A21 मतलब दिस वास the second row and first column A22 second row second column A23 second row and third column ऐसे बढ़ते चले गए A21 मतलब second row and the यनत column इसी तरह से हम लोग ऐसे बढ़ते चले जाएं तो एक ऐसी situation आएगी कि हम यमेथ row पर पहुँच जाएंगे तो हमने कहा A1 मतलब यमेथ row and first column column first है यमेथ row up the second column यमेथ row up the third column and finally यमेथ row up the यनत column तो यहां से एक प्रकार का एक ऐसा arrangement बना जो arrangement जनरली हम लोग consider हर एक places पर करते हैं पर grouping की गई है जहां पर group को proper schedule किया गया है मैंने कहा जैसे classroom में बच्चों को बैठाने का पूरा system आप लोग देखे होंगे कि जब exam होता है तो proper class sitting arrangement की जाती है assembly जब बच्चों की होती तो इस समय proper arrangement किया जाता है जहां पर सब को row and column के हिसाफ से किया जाता है उसी प्रकार से हमारे daily life में या हम ऐसे कहते हैं किसी bulk data को अगर हम इंटर्ड्यूच कर रहे हैं इंडिस format तो हम लोग को इस पूरे procedure को apply करना पड़ता है तो जो पूरा arrangement बनकर आया एक rectangular arrangement कहलाएगा और इस rectangular arrangement को हम लोग यहां पर इस rectangular arrangement को हम लोग यहां पर एक matrix का रूप दे देते हैं matrix का नाम दे देते हैं मैं इसको proper details से अभी आपको समझाता हूँ लेकिन थोड़ी सी जनकारी यहां पर जरूरी थी कि matrix का स्वरूप क्या होता है उसका प्रदर्शन हम लोग किस प्रकार से करते हैं हलाकि मैं इसके पहले अंतरगत जो जो चीजे हमको प्राप्त होंगी जो जो चीजे हमको पढ़नी है मैं उसके बारे में सबसे पहले आपको समझानी की कोशिस करता हूँ फिर इसके चीज को फिर इसी को लेकर के मैं आगे बढ़ करके आपको proper सब कुछ explain करता हूँ आपने mattresses की definition देखी कि mattresses एक प्रकार का arrangement है जो row और column पर based होता है किस scientist ने इसका पूरा concept आपको provide किया किस application का प्रियोग किया जाएगा mattresses के अंतरगत यह बाते आपने जानी अब हमारे syllabus, हमारे पाठकरम के अंतरगत mattresses को लेकर कि क्या क्या चीजे पढ़ी जाएगी जिसको मैंने पहले से यहाँ पर list कर रखा है सुरुवात हम लोग करें तो सबसे पहले हम concept आप mattresses की बात करेंगे हम लोग यहाँ पर mattresses के concept को लेकर चलेंगे जो मैंने अभी यहाँ पर definition के मादिम से और थोड़ी सी इसकी history biography के बारे को लेकर के मैंने आपको समझाने की कोशिस करी कि मैंने जिसे आप से कहा कि देखिए अगर केवल हम पार्ठिक्रम का हिस्सा माल लें तो पार्ठिक्रम के हिस्से के हिसाब से भी अगर देखा जा है 12th 11th के standard में तो generally mattresses का एक अच्छा label होता है अगर आप किसी उसके higher में जाते हैं आप graduation में जाते हैं PG post graduation में जाते हैं तो आप mattresses को बड़े ही broad label वर पढ़ा करते हैं लेकिन हमको इसको पढ़ने के लिए इसके पूरे concept को समझना इसके संपूर्ड types को मतलब मतलब प्रकार पर ही अधारित होते हैं मैट्रिस के अंदर कुछ mathematics भी होती है जैसे कि इसके उपर जोड करना घटाओ करना compare करना दो mattresses को तिस प्रकार की जो properties होती हैं उसके arithmetic के अंतरगत यहाँ पर perform की जाती हैं transpose करना transpose मतलब mattresses को उल्टा पल्टा करना कि कभी row को column बनाना column को row बनाना तो transpose के अंदर गताता है transpose के बाद हम उस mattresses का inverse भी fine करेंगे inverse अर्थात यहाँ पर जैसे आप general inverse की बात करिए आप लोग arithmetic operation पढ़ते हैं जोडते हैं घटाते हैं संख्याओं को या गुडा करते हैं तो आपने देखा होगा कि inverse number हमें मिलता है जो इन्वर्स नंबर का process क्या होता है जो जिस operation के साथ हम लोग यहाँ पर term को ले की चलते हैं उस operation case को apply करने पर उस number को identity बना देता है आपने देखा होगा कि जिसे अगर हम additive inverse की बात करते हैं जैसे हम दो basic operators की mass में बात करें एक जोड की बात करें एक गुड़े की बात करें मतलब addition की और multiplication की तो addition की अंतरगत अगर हम लोग inverse term की बात करें जैसे तो हम देखते हैं कि जैसे अगर कोई एक digit हमारे पास a है ते का inverse क्या हो जाता है क्यों minus a हो जाता है क्यों minus a हो जाएगा क्योंकि this is called additive inverse विकाज जब हम इन दोनों को add करते हैं they become zero क्योंकि जो addition की identity होती है that is zero ऐसा क्यों क्योंकि zero किसी के साथ add करने पर कभी उसके अंदर कोई change नहीं लाता है इसलिए zero is the additive identity और अगर हम additive inverse की बात करें term अगर दिया है तो उसका जो reciprocal होता है that is called the inverse of that element क्योंकि हम इनको multiply करने पर one fine करते, one हमको प्राप्त होता है because one is the multiplicative identity उसी type से हम identity तो पढ़ेंगे ही types में इनके लेकिन inverse मतलब एक matrices को ऐसी fine करेंगे, ऐसा निकालेंगे जो operate होने के बाद identity बना दे तो मतलब हमें inverse proper में पढ़ना है, कुछ bullion matrices भी होती है, bullion का concept कुछ ऐसा होता है जब कभी हम एक ऐसे operation को perform करें, जिस operation के अंतर किसी की possibility केवल दो देखी जाए, जिसे कभी आप farm फिल करते हैं, एक bullion हमारे सामने फिल करने को आता है, जिसे किसी किसी एसार नो बस इतना हमें देना है are you qualified this examination, are you handicapped या इस तरह कि कुछ ऐसे terms हमें से use की जाते हैं, जिसमें हमें क्यों एक bullion मतलब उसके केवल just दो ही operation, जिसे आप से कभी कोई question पूछे, तो आप से इतना कहे कि भया तुम हमें केवल ESR 9 में उत्तर देना, बाकी हमें कहानी पूरी मत बताना, वहाँ पर bullion approach applied होता है, हम लोग की जो concept है, हम लोग की जो पूरी mathematics का जो यहाँ पर schedule है, वो generally discrete को भी involve करता है, आप लोगों ने अगर higher में देखा होगा, तो discrete mathematics पढ़ते हैं हम लोग, तो वहाँ के भी कुछ term को हम लोग यहाँ पर introduce करेंगे, तो discrete का प्रियोग बहुत ही जादा है, इसलिए हम bullion को लेकर चलेंगे, तो bullion matrices का भी प्रियोग हम लोग को करना है, किसी किसी किताब में पहले determinants को पहले पढ़ाया जाता है, मैंने देखा है, कि determinants पहले फिर matrices को, लेकिन मुझे लगता है, मैं अपने हिसाफ से जब सोचता हूँ, तो मुझे लगता नहीं, पहले matrices पढ़ा जाए, फिर determinants पढ़ा जाए, तो ज़्यादा यूज है, वो solving a linear system है, linear system मतलब मैंने आपको बताए, जैसे x plus 2y is equal to something, 2x plus 3y is equal to something, तो two variables का एक equation है, three variables का भी हो सकता है, four variable का भी हो सकता है, अगर आपने higher studies करी है, तो आपको पता होगा, कि grammar rule का यूज किया जाता है, gas elimination method पढ़े जाते है, matrix inversion method पढ़े जाते हैं, इसके अंतरगत की अगर हम बात करें, यहाँ पर हम matrix inversion method से इसका solution करते हैं, kramers इसका use हम लोग यहाँ पर kramers के थरूँ इसका solution करते हैं, gas elimination का use करते हैं, जिसके थरूँ हम इस problem को solve कर लेते हैं, यह सारे process जो भी हम लोग apply कर सकते हैं हलां कि कभी-कभी मैं आपको बताओ inversion method तो यह चीजे मैं आपको समझाओंगा तो लेकिन हम competition पढ़ रहे हैं यह भी ध्यान में हमको रखना है हम competition पढ़ रहे हैं तो competition में हमें problem solve करना है ना कि problem की एक theory provide करनी है जिसलिए हम कुछ चीजे यहां पर अपने हिसाब से consider करके चलेंगे आप पूरा believe करिएगा जो जैसी जिसकी requirement है जहां जिसका जैसा इनो प्रियोग है उसी प्रकार से उस चीज को मैं यहां पर लेकर चलूँगा हाँ इन terms के बारे में मैं जरूर explain करूँगा लेकिन जहां पर जैसी जिसकी यहां पर requirement ज़्यादा है और जिसका प्रियोग करके हम चीजों को बहुत अच्छे से कर लेंगे उन्ही चीजों पर हम ज़्यादा फोकस करेंगे क्योंकि हमें यहां पर एकदम से theoretical नहीं पढ़ना है हमें यहां पर tricky भी पढ़ना है मतलब जो जरूरत है क्योंकि यह जो ऐसी mathematics आप पढ़ रहें जहां पर solution के लिए दो दो पन्ने यूज करे जाते हैं लेकिन हम लोग का यूज यहां पर थोड़ा सा limited विहाप पर हम लोग को लेके चलना है तो सारी जीज़े मैं आपको proper भी में लेके बताऊंगा उसके लिए आप निश्चिंद रहिएगा rank आपने सुना होगा कि हर matrices की rank calculate की जाती है rank निकालना और rank के प्रसन भी लगबग आप लोग देखते हैं इगिन बैलूस और इगिन वेक्टर्स आपने देखा होगा कि matrices को जब हम लोग यहाँ पर प्रेजन्ट करते हैं कि मॉडिलस आप है आई उकल टू हम इसके फार्मेट में अगर हम लाके रखते तो matrices एक इगिन बैलूस जनरेट करती है उनका प्रियोग करके अलग-अलग इगिन वेक्टर्स जनरेट किये जाते हैं तो वो प्रोसेस भी आपके ही पाठे करम का हिस्सा है इसमें कुछ चीजे मजड हैं जो कि बीच-बीच में हैं जिनके बारे में जैसे मैंने आपको बताया था कि जैसे यहीं पर पढ़ते समय इन सारे मेथट के इंट्रडक्शन ऐसे ही बीच-बीच में जहां जिसकी रिक्वार्मेंस होगी उसको हम लोग यहां पर प्राबर में मिलेके चलते रहेंगे इसके लिए आप निश्चिंद रहिएगा आते हैं हम लोग थोड़ा सा जैसे मैंने इंट्रडक्शन से स्टार्ड करना था मुझे कॉंसे स्टार्ड करना था तो मैंने अभी थोड़ा सा आपको इंट्रिज किया कि मैट्रिस के बारे में तो आपको मैंने बताया कि जो मैट्रिस है उसके एक similar word matrix से हम लोग प्रारम गड़ते हैं जिसको आप Hindi में क्या कहते है आप view कहते है आप view क्या है आप view मैंने आपको बताए कि एक ऐसा arrangement है एक ऐसी बिवस्था है जो कि depend करती है row और column पर किस पर depend करती है row पर और column पर row को मैंने बताए कि row क्या है horizontal arrangement है horizontal line है और column क्या है vertical line है तो हमें एक matrices जिसको हमें rectangular frame दे सकते हैं उसके अलग-अलग elements को जिस collection को आप actually दिखाना चाहते हैं उस collection के elements की value अलग-अलग हो सकती बड़ उसके position को explain करने के लिए हम row का और column का सहारा लेते हैं हम row और column के हिसाब से उसको present करते हैं आप देखते जाएगा तो आपको समझ में आएगा this is for the row 1, this is the row 1, this is the column 1 आप ध्यान दीजेगा तो आपको सारी बाते यहां पर असपस्ट होती चली जाएगी कैसे क्या process यूज किया जाएगा और मैं आपको समझाते जा रहा हूँ ध्यान दीजेगा अब अगर यहां पर कोई elements होगा तो मैंने का हुआ उसकी position होगी यह आप 11, क्यों होगी क्योंकि यह first row पर है, first column पर है first row second column, first row third column ऐसे बढ़ते चले गए first row यनत column, इसी तरह से अगर हम लोग आगे बढ़े हैं तो second row first column, second row second column second row third column, ऐसे बढ़ते चले गए second row यनत column ऐसे हम और नीचे अगर से चलते चले जाए mth row first column, mth row second column, mth row third column and finally mth row यनत column अब यहां से एक matrix बना, मतलब एक प्रकार का एक आप भी हूजनेट हुआ जो की एक प्रकार का rectangular क्योंकि इसमें दिखिया आपको length दिख रही है और इसकी ब्रत दिख रही है एक rectangular arrangement हुआ मैं तो ऐसे जनरल कहता हूँ कि जितने भी matrices आप generate करते हैं उस सब के सब एक IT frame मतलब rectangular arrangement में होते हैं rectangular framework में काम करते हैं यहाँ पर हर matrices का एक order develop किया जाता है order का अर्थ होता है किसका जो है इसकी पूरी quantity को हम किस cross के अंदर रख सकते हैं तो order को दिखाया जाता है ym cross yn से जहाँ पर मैं आपको बता दो ym हो गया number up row number up row मतलब कितने row हैं और yn जो हो जाएगा और number up कालम हो जाएगा number up कालम मतलब अगर आपको multiply नहीं करना है कि आप इसका multiplication कर दीजिए इसके multiplication से आप total number up elements find कर सकते हैं अगर आपको भी पता करना है कि कितने number up elements हैं तो total number up elements के लिए आप इन दोनों का गुड़ा कर दीजिए लेकिन अगर मुझसे order पूछा जाए तो order को just ym krasian के रूप में आप लिख करके दिखा सकते हैं अगर किसी matrices में 2 row हैं और 3 कालम है तो उसका order हो गया 2 cross 3 2 cross 3 अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा क्योंकि यह पूरा एक arrangement है और इस arrangement के अंदर कुछ elements को रखा गया है उन elements की अपनी certain value क्या है या भी अलग चीज है लेकिन उन elements को रखा कहा जाएगा उसकी location को हम लोग इन elements से यहाँ पर explain करते हैं अगर हम इसके explanation की बात करें तो इसको हम ए आफ ij के रूप में प्रदरसित कर सकते हैं मतलब हर elements की अपनी जैसे class में अगर हम कोई भी बच्चे बैटे हैं तो हम लोग उनकी position बता सकते हैं कि आप किस place पे हो अगर हम row column को declare कर दें तो कहेंगे second row third column इस place पे जैसे आपने quartisian system पढ़ा होगा अगर coordinate system में तो आपने देखा होगा कि हर एक point निर्दसांग को place करने का अपना एक अलग system होता उसको कहां रखा जाता उसके लिए ordered pair के हिसाब से चीजों को ही plan किया जाता है मतलब किस quadrant में है उसकी location के लिए x y axis की value क्या है same to same अगर यहां पर भी बात किया जाए तो हर एक elements को रखने के लिए हम यह आप i, j का प्रियोग करते हैं जहां पर i बताता है कौन सी row है और j बताता है कौन सी column है इस process को इस explanation को हम change नहीं कर सकते कि आप कभी सोच लें यह आप j, i कर दें यह आप j, i possibility नहीं है यह आप i, j ही रहेगा पहले column रहेगा फिर row रहेगा यह structure ही हम लोग हमेशा follow करेंगे अब यह element की value नहीं है यह element की location है हर element की location को हम यह आप i, j से declare कर सकते हैं अब उस elements की value हो सकती वहाँ पर 3 हो, 5 हो, x हो, p हो, q हो, minus 1 हो कुछ भी हो लेकिन उसकी location यह है अगर मा लिजे कोई element यहाँ पर है suppose करियो उसका मान 5 है तो उसकी location क्या है तो आप कहोगे सर वो second row पर है और third column पर है तो उसका जो ordered pair बनेगा वो 2,3 बनेगा मतलब second row और third column तो यह आप 2,3 यह आप 2,3 उसकी position हो जाएगी और उस element का मान वहाँ पर जो भी होगा उसको हम लोग explain कर सकते है तो हमने क्या क्या सीखा कि mattresses एक प्रकार की ऐसी बेवस्ता है जिसको हम एक rectangular frame के थुरू समझ सकते है इसका order declare करने के लिए हम yam cross yamka use करते है yam number आप row होता है yam number आप column होता है इसके elements को explain करने के लिए आप ij का सहारा लेते हैं i row को explain करता है j column को explain करता है और a of ij is the position of any elements of the matrix किसी भी elements की location को explain करने के लिए आप ij का सहारा हम लोग लेते हैं अब हम थोड़ा सा बात करते हैं यहाँ पर जैसे मैंने order की बात करी हर matrix को कैसे create किया जाता है मैं इसके बारे में बात करता हूँ जैसे मैंने कहा कि एक matrix मैं लिख रहा हूँ 2, 1, 3, 5 मैं आप से पोछू कि इसका order क्या है तो आप कहोगे sir 2 row है 2 column है तो 2 cross 2 है मैंने किया 1, 2, 3 4, 5, 6 अब आप कहोगे sir 2 row है लेकिन 3 column है तो 2 cross 3 हो जाएगा अब ऐसे माली जी एक matrix मैंने बनाया 1, 2, 3 यह matrix भी है तो आपका उगे sir 3 row है लेकिन column एक ही है तो आप इसको 3 cross 1 बना सकते हैं मैंने कहा 5, 4, minus 6 आपने देखा कि 1 row है लेकिन 3 column है तो 1 cross 1 इसको 3 बना सकते हैं ते सब जो पहलूस आ रही हैं यह जो structure आप दिखा रहे हैं they are the order of the matrix उन matrices के अलग-अलग order है कभी-कभी एक question हमारे हां आता है मैं उसको दिखाता हूँ इनहीं के बिहाब पर हमसे कहा जाए suppose करिए कि construct आप ध्यान दीजेगा तो समझ में आएगा 2 x 3 matrix 2 x 3 matrix where A of ij is equal to i plus 2j i plus 2j हमको एक sequence दे दिया उसने हमें एक structure दे दिया कहा कि हमसे 2 x 3 order की matrix बनाओ जिसमें हर elements किस पर calculate किया जाएगा A of ij जो बनेगा वो depend करेगा i plus 2j के उख़़ए पर आप एक 2 x 3 की matrix को पहले ऐसे generally plan कर लीजिए जिसमें 2 row रहेंगी और 3 column रहेगा इसको तो आप लोग अच्छी तरह से समझी रहें देखिए ध्यान से मैंने कहा A of i1 भाई 2 row लेके चलेंगे मतलब row 1 रहेगा row 2 रहेगा इतनी बाते आपको पता है C1 रहेगा C2 रहेगा C3 रहेगा ऐसे हम लोग थोड़ा सा समझ कर चलें तो आपको यह चीज अभी थोड़ी दिर में एकदम अस्पस्ट हो जाएगी हम क्या बताना चाहते थे यहाँ पर A11, A12, A13 A21, A22, A23 अब आपने देखा 2 क्रास 3 की मैट्रिक्स बन गई अब अगर हम इनको जैसे उसने कहा उसकी हिसाब से अगर लेके चलें तो क्या प्रोसेस इसका हो सकता है ध्यान दीजेगा इसके पूरे प्रोसेस को समझने की कोसिस करिएगा सभी लोग इसने कहा कि A आप IJ जुकल टू I plus 2J तो I plus 2J के लिए मैं क्या लिखूँगा I मतलब first element I कहलाएगा और J क्या कहलाएगा second element कहलाएगा हर elements की बात है तो मैं लिखूँगा I मतलब 1 plus 2 into 1 आप समझ रहे हैं इस बात को कैसे हम calculate कर रहे हैं क्योंकि I, I मतलब 1 और J मतलब 2J इसने बोला है हमको ऐसे यह हो जाएगा 1 plus 2 into 2 ऐसे यह हो जाएगा 1 plus 2 into 3 आप मेरी बातों को समझ पा रहे होगे हम कैसे यहाँ पर process कर रहे हैं अभी यह तो मैं लिख रहा हूँ जिसे कि आपको असपस्ट हो जाएगा दरवाई इतनी requirement नहीं थी 2 plus 2 into 1 ऐसे देखो क्यों? क्योंकि यह I है और यह आपका J है आई as it is लिया J को हम क्या करेंगे? 2J बोला है तो 2 into 1 कर दिया इसी तरह से हम लिखेंगे 2 plus 2 into 2 ऐसे 2 plus 2 into 3 जो जैसे कहा है उसी साफ से हमने बना दिया अब इसका solution देखिए 2 में एक जुड़ा add हुआ 3 4, 1, 5 हुआ ऐसे 3, 2, 6, 1, 7 हुआ देखो 4 हो गया 2 to 4, 6 हो गया और 3 to 6, 6 to 8 हो गया अब आप खुद ही समझ गया होंगे कि हैं हमारे पास 2 cross 3 की matrix है जिसमें हमने कहा 2 cross 3 की matrix है जिसका जो elements है वो इस structure पर depend कर रहा था आई हो पे चीज़ आपको समझ में आई होगे कि जो मैंने आपको बताया कि कभी-कभी इस तरह से हमसे पूँच लेता है या हमसे absence दे करके describe करने को कहता है कि इस फार्मिट की कौन सी matrix है इस पर एक छोटा सा example और में देखो जैसे माली जो मुझसे 2 cross 2 matrix बनाने को कहे लेकिन कह रहा है कि जो A of IJ हो वो आपका I minus J हो I minus J हो अब आप एक 2 cross 2 की matrix को ऐसे जनरली समझ लीजिए A11, A12, A21, A22 आपकी 2 cross 2 की एक matrix बन गई अब इसके elements को हम कैसे explain करेंगे जैसे इसने कहा है कहा है कि जो elements हो वो I minus J पे depend करते हो तो आप 1 minus 1 कर दीजिए 0 हो गया 1 minus 2 कर दीजिए minus 1 हो गया 2 minus 1 कर दीजिए 1 हो गया और 2 minus 2 कर दीजिए 0 हो गया आपके पास एक matrix बन गई जो कि इस structure को follow कर रही है और 2 cross 2 की matrix बन गई ते matrix का creation जो हम लोग generate करते हैं with the given condition जैसे आपके स्थिती दी गई हो उसके भिहाब पर हम इसको explain ऐसे कर सकते हैं आगे मैं बढ़ता हूँ अब थोड़ा सा हम लोग explain करते हैं the types of the matrix ध्यान दीजेगा types of matrix matrix के क्या प्रकार हो सकते हैं अलग-अलग प्रकार की बात करें तो मैंने सुरुवात ने बोला कि जो matrix बनती हैं उचाहे जैसी matrix बने उनहर matrix को generally हम एक rectangular matrix का रूप कह सकते हैं मतलब वो सब की सब लगबग rectangular matrix ही होती है लेकिन हम उनको अलग-अलग नाम से यहाँ पर उनकी अलग-अलग structure के हिसाब से read करते हैं जिसकी एक proper जनकारी मैं एक-एक करके आपको देने जा रहा हूँ आप लोग समझने की बस कोसिस करिएगा सबसे पहली matrix मैं आपको explain कर रहा हूँ that is called the row matrix उसको हम लोग क्या कहेंगे row matrix इसको कभी-कभी आप row vector भी कहते हैं क्या कहेंगे देखे row vector अब आप समझने की कोसिस करो एक ऐसी matrix जो की one cross जो की one cross यन के फार्मिट में हो one cross यन के order में हो वह हमेशा row matrix या row vector कहलाएगी जिसमें केवल एक row हो only one row मतलब कोई एक ऐसी matrix जिसमें केवल एक row हो कालम चाहे जितने हो वह matrix आपकी row matrix या row vector कहलाती है जैसे माली जी मैंने लिखा A11, A12, A13 ऐसे बढ़ते चले गए A1 यन यह एक matrix बनी जिसमें एक row है और कितने कालम है? यन कालम है So it is called the row matrix आप देखो कालम one, कालम two, कालम three, कालम यनत है उससे हमें कोई मतलब नहीं है बट row केवल एक है अगर कोई matrix जिसमें केवल एक row हो तो उसको row matrix या row vector हम लोग यहाँ पर एक row नाम दे सकते हैं दूसरा आप लोग देखेंगे That is called column matrix column matrix ध्यान देते जाए एक एक चीज हम लोग यहाँ पर explain करते चले जाएंगे समझते जाएंगे अब आप जो समझने वाले हैं समझ गये होंगे It is also called the column vector इसको भी हम लोग क्या कह सकते है Column vector कह सकते है Column vector मतलब आप समझ गये होंगे कि एक केवल इसका जो फार्मिट बनेगा जो order बनेगा वह M cross 1 के फार्म में हो मतलब इसका order M cross 1 के रूप में हो मतलब आप समझ गये होंगे जिसमें only one column Only one column हो row चाहे जितनी हो बट column हमेशा इसमें क्या हो एक हो उसी को हम लोग यहाँ पर column matrix या column vector कह सकते है अब आप देखो कैसे बना जैसे मानली जी मैंने एक matrix ऐसे जनरेट किया इसमें लिखा A one one A two one A three one ऐसे बढ़ते चले गए A one मतलब कुछ भी हो सकता है row में लेकिन column fix है कि column हमेशा एक रहेगा तो उसको हम column matrix या column vector का रूप यहाँ पर बना सकते हैं उसको दे सकते है बाकी मैंने बताए चाहे ये row matrix बन रही हो चाहे column matrix बन रही हो चाहे जिस प्रकार की matrix बन रही हो हर matrix आपकी rectangular matrix ही कहलाती है इसको ध्यान में रखिएगा अब आगे थोड़ा सा बढ़िएगा तीसरे प्रकार की तीसरे प्रकार की matrix का नाम हम दे रहे है square matrix जैसे कि आप square के बारे में भी जानते हो कि square जनरली rectangular ही होता है मतलब square जितने होते हो सब भी rectangle ही होते हैं जो rectangle की सारी properties होती हो जनरली square में भी follow की जाती है एक ऐसा matrix जिसमे number up row number up row is equal to number up column हो जाए number up column हो जाए तो वह matrix आपकी square matrix कहलाएगी जैसे देखिए हम लोग यहाँ पर ऐसे बना सकते example के तौर पर मैंने कहा A11, A12 A21, A22 अब आपने देखा कि यह कैसी matrix बन गई 2 cross 2 की बन गई इसी तरह से अगर हमने फिर लिखा A11, A12 A13, A21 A22, A23 A31 A32, A33 यह देखिए matrix कैसी बन गई 3 cross 3 की बन गई ऐसे 4 cross 4 की हो सकती 5 cross 5 की हो सकती है एक ऐसी matrix जिसका order जो है उसमें row और column की संख्या बराबर रहे तो हम matrix आपकी square matrix कहलाएगी इन सभी matrix का जो order होता है इसको आडर को हम एक नाम और दे सकते हैं इसका जो एन अथ ordered matrix मतलब जैसे आप इसको कह सकते हैं second ordered matrix second ordered matrix कह सकते हैं इसको third ordered matrix कह सकते हैं आगे fourth ordered मतलब यहाँ पर cross लगाने क्या हो सकता नहीं है direct आप जैसे 2 cross 2 की है तो उसको second order 3 cross 3 की है third order fourth order, fifth order इस तरह से हम इसके order का रूप यहाँ पर हम लोग explain कर सकते हैं तो यहाँ पर कोई ज़रूरी नहीं कि आप row cross column ही explain करिए आपने अगर second order कह दिया तो हम समझ जाएंगे 2 cross 2 की है कि square matrix है third order कह दिया तो हम समझ जाएंगे 3 cross 3 की है कि square matrix है तो square matrix में यही key fact होता है नमबर आप row और नमबर आप column must be equal लेकिन इसके साथ साथ अगर हम इतनी math जानते हैं तो यह भी समझ रहें कि या भी एक rectangular matrix का ही frame होता है या बाते आपको clear हुई होगी आगे बढ़िए चौथा मैंने कहा diagonal matrix diagonal matrix diagonal आप जानते हैं diagonal हिंदी में जनरली विकर्ड कहलाता है rectangle में अक्सर विकर्ड हम लोग देखते हैं square में अक्सर विकर्ड देखते हैं एक ऐसा matrix ध्यान दिजेगा a matrix whose principal diagonal elements ध्यान दिजेगा एक ऐसी matrix जिसके principal diagonal elements principal diagonal diagonal elements must be must be non-zero मतलब जिसके principal diagonal element must be non-zero, zero ना हो अभी principal diagonal को मैं explain करता हूँ जैसे अगर कभी आप एक rectangle बना दीजिए तो आपको पता है कि यह rectangle अगर सपोच करी है या square है तो diagonal किसको कहते हैं they join the opposite sides they are called the diagonal यह diagonal है तो यह भी diagonal है अब हम आप से एक सब्द यहाँ पर लिखकर explain कर रहे है कि the principal diagonal elements must be non-zero तो principal diagonal that means this diagonal that is starting from the first row that will call the principal diagonal इसको हम लोग यहाँ पर principal diagonal कहेंगे एक matrix जिसका principal diagonal elements non-zero हो and other remain elements are zero and other remain elements are zero जो बचे elements हो वो सब के सब क्या हो zero हो तो उसको हम लोग diagonal elements या diagonal matrix हम लोग कह सकते हैं example के तौर पर देखिएगा ध्यान से मैंने एक matrix बनाया मैंने यहाँ लिखा A1100 जिरो यहाँ लिखा 0 A22 0 00 A33 अब मैंने थ्री क्रास थ्री का ऐसे ही matrix ऐसे हमने बनाया जिसमें मैंने देखा कि जो diagonal elements थे वो आपके non-zero थे बाकी सारे के सारे elements आपके क्या थे वो जिरो थे अब माल लिजिए थ्री क्रास थ्री की एक square matrix है square matrix के साथ साथ इस matrix का नाम क्या हो जाएगा diagonal matrix हो जाएगा diagonal matrix में ध्यान में रखना देखिए मैंने इसको non-zero नहीं कहा है क्योंकि यह principal diagonal यहाँ होगा this is the principal diagonal तो principal diagonal को हमको consider करना है कि principal diagonal हमारा non-zero हो तब ही वह matrix आपका diagonal matrix कहलाएगा so it is the diagonal matrix because its principal diagonal elements are non-zero चलिए आप से कभी ऐसा पोचे तो आप at least दिमाग में रखिए कि diagonal matrix होता गया है हाँ एक जी ध्यान में और भी रखना है यह जो है जरूरी नहीं कि square matrix ही हो यह कुछ भी हो सकता है तो इसको ध्यान में रख करते जलना है आप लोग को आगे बढ़िएगा unit matrix unit matrix आप इसका एक नाम और लिख सकते है identity matrix identity matrix इसकी definition एक जस्ट समझ लीजिएगा diagonal matrix पूरी definition समझ जिएगा diagonal matrix, diagonal मतलब आप समझ रहे हैं जिसका non-principal diagonal elements non-zero है a diagonal matrix whose principal diagonal elements principal या हम कह सकते non-zero elements principal diagonal elements must be unit unit मतलब one जितने भी इसके principal diagonal elements है पहले चीज़ देखिए इसका नाम हम कह रहे है diagonal है, तो diagonal का मतलब इसके principal diagonal elements non-zero है अब वो non-zero के साथ-साथ अगर one हो जाए तो उसको हम diagonal के साथ-साथ unit matrix भी कह सकते है देखिए ऐसे अगर मालीजे मैंने कोई matrix बनाया मैंने लिखा five, zero, three, zero zero, minus three, zero zero, zero, one तिये जो matrix बनी इसको आप diagonal matrix ही कह सकते हैं, unit नहीं कह सकते हैं it's only diagonal matrix, not unit matrix बट अगर हम लोग एक ऐसा matrix बना दें, जिसमें मैंने लिखा one zero, zero, zero one, zero, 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 one इस तरह का जो elements या matrix बन कर आएगा, उसके देखिए principal diagonal elements उस सबके सब non-zero के साथ-साथ सबके सब one है, अगर कभी किसी matrix के principal diagonal elements, आपके one हो जाएं मतलब unit हो जाएं, और बाकी सारे elements आपके zero हो जाएं तो उस matrix को हम लोग यहाँ पर identity matrix या हम diagonal matrix कह सकते हैं, मतलब उसको हम unit matrix कह सकते हैं, याद रखिएगा अब जैसे एह matrix जो बन कर आई, तो आपने notice किया यह एक 3 cross 3 matrix है यह 3 cross 3 matrix है तो इसको हम कह सकते हैं, I3 ध्यान दीजेगा, यह I3 अगर कहीं I3 लिखा है, तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं मालीजी मुझे कहते हैं, I2 तो हम कहेंगे कि 1001, यह I2 हो गया मतलब second order की unit matrix हो गई ऐसे अगर मालीजी हमको इस तरह से दिया 1, 0, 0, 0 0, 1, 0 0, 0, 1, 0 0, 0, 0, 0, 1 अब आप देखिए, इसको आप I4 कह सकते हैं, क्योंकि यह 4th harder की unit matrix बन कर आ रही है इन दोनों के बीच फरक क्या है कि diagonal में unit होना जरूरी नहीं था one होना जरूरी नहीं था unit में diagonal का process तो होगा ही होगा, साथ में उसकी अपनी requirements होगा ही, कि उसके सारे elements का क्या होना जरूरी है, one होना जरूरी है इस बात को आप समझ कर चलिएगा so it is called the identity matrix इसको denote हम लोग IEN से करते हैं IEN आप समझ गया होगे, जहां पर IEN की value जो होगी, more than one मतलब एक से बड़ी elements स्टार्ट होगी, उसको हम लोग यहां पर consider कर सकते हैं, as an identity elements या identity matrix आई होपे चीज़े समझ में आ रही होगी इसके बाद देखिए, फिर अगला होता है triangular matrix triangular matrix triangular में दो प्रकार के triangles बनते हैं एक आपका बनता है upper triangular upper triangular दूसरा बनता है lower triangular अब आप देखिए upper triangular और lower triangular में फरक क्या है upper triangular matrix बनेगा और lower triangular matrix बनेगा, that is also most important हम इसको समझते कैसे देखिए ध्यान से कोई भी एक matrix मैंने जिसे लिखा उस किसी भी एक matrix में, अगर जो elements हैं, ध्यान देना कि जिसे हम पहले बात कर रहे है upper triangular, कि दोनों को मैं एक साथ ही समझाओंगा तो जिसे असपस्ट हो सकेगा, आप सब लोग अपना clear का लीजे गई ही पर मैंने लिखा देखिए upper triangular और इधर मैंने लिखा lower triangular देखिए, किसी भी matrix में रखिए इसमें थोड़ा सा confusion इस सब्द को लेकर के होता है कि अगर अपर है तो नीचे जीरो है और लोवर है तो उपर जीरो है मैं आपको दिखाता हूँ कैसे? कोई भी matrix से सपोच करिए कि हम 3 क्रास 3 की matrix consider कर रहे है 4 क्रास 4 की ले सकते हैं आप कोई भी एक square matrix ले लीजिए मैंने का किसी matrix में A of IJ 0 हो कहा पर जहां पर I greater than क्या हो? J हो मतलग किसी matrix में जहां पर I greater than J हो अगर O element 0 है तो उस matrix को हम लोग upper triangular matrix कहते हैं मा लिजे हम एक 3 क्रास 3 की matrix consider कर रहे हैं सपोच करिए A11, A12, A13, A21, A22, A23 मैंने एक 3 क्रास 3 की matrix यहां पर consider कर लिया अब आपने देखा कि मैंने कहा कि O elements जहां पर location हम I जे से ही declare करते हैं जहां पर I की value जे से बड़ी हो O elements अगर आपके 0 हो तो उस matrix को हम लोग upper triangular matrix कहते हैं समझिएगा 1, 1, 1 is equal to 1, 1, 2 तो छोटा है, छोटा है, यहां बड़ा है, देखिए 2 is greater than 1 यह elements आपका 0 हो, यह elements 0 हो, अब इसको भी देखिए 2, 2 equal है, 2, 3, 2 छोटा है 3, 1 यह भी greater है, यह भी 0 हो, और 3, 2 यह भी 0 हो, देख, triangle देखिए generate हो रही है अगर हम कभी कोई ऐसी matrix जिसको हमें consider करना हो, यह upper triangular है कि यह lower triangular है मैंने देखा कि बाकी elements आपके non 0 है, जो भी हैं उससे हमसे मतलब नहीं लेकिन हमने देखा कि उस उन elements को जिसकी location में I की value जैसे greater थी, ओ elements अगर 0 है तो ऐसी matrix को हम लोग upper triangular matrix कह सकते हैं तो इसको हम देखे एक triangle generate हो रही है, इसको हम upper triangular matrix यहाँ पर कह सकते हैं इसी तरह से ध्यान दीजेगा आप सभी लोग जो है मालीजी हम थोड़ा सा और ऐसा ही बनाते हैं एक हमने और 4 x 4 का सपोच करी देखे के लिए create किया मैंने लिखा A11, A12, A13, A14 A21, A22, A23, A24 A31, A32, A33, A34 ऐसे A41, A42, A43, A44 अब आप समझे जहाँ जहाँ पर i की value जैसे greater है आप देख पार है यह greater है यह greater है, यह greater है यह greater है, यह greater है, यह greater है यह greater है, तो आप इस समय भी एक triangle generate कर सकते हो यहाँ पर so this triangle is also called the upper triangular matrix तो हम जब देख रहे हैं कि जो upper है, actually वह नीचे है जिसे देखने की बात किया जाए, principal diagonal के side में है और upper जो है, actually देखा जाए, देखे, principal diagonal यहाँ था हम लोग इसी बात को लेकर यहाँ पर इसको declare करते है कि वह principal diagonal के below हो, वह upper कहलाएगा और ऐसी matrix जहाँ पर यह आप i, j तब 0 हो, जब, when, i is less than j जहाँ पर i, j से छोटा हो, अगर वहाँ पर elements आपके 0 हो तो उसको हम lower triangular matrix कहेंगे जैसे example में देखिए, हम एक 3 cross 3 से start करते हैं तो चीज़े आपको first हो जाएंगे a11, a12, a13, a21, a22, a23, a31, a32, a3 अब देखिए, हमने 3 cross 3 की matrix बना दी इन matrix में जहाँ पर i की value जैसे छोटी है वहाँ वहाँ elements अगर 0 है तो आप matrix आपकी lower कहलाएगी जैसे मैंने देखा i is equal to 1 या मतलब i is equal to j, i is less than j तो यह 0 हो जाए, यह 0 हो जाए, यह 0 हो जाए अब देखो, यह जो हमारे पास triangle generate हो सकता है इस principle diagonal के below, above, तो that is called the lower triangular matrix इसी तरह से अगर हम 4 cross 4 की भी बना दें a11, a12, a13, a14, a21, a22, a23, a24, a31, a32, a33, a34, a41, a42, a43, a44 अभी खुद ही आप लोग देखो, जहाँ पर हमने कहा कि i क्या हो, less than j हो i सरी, j क्या हो, यह हम ऐसे कह सकते i is less than j या कह सकते j is greater than i तो आप देखो, यह element 0 हो जाए, यह 0 हो जाए, यह 0 हो जाए, यह 0 हो जाए यह 0 हो जाए तिस समय हमारे पास एक triangle फिर से generate होगा so that is called the lower triangular matrix यहाँ पर जो हमारे सामने सारी इसको छोड़ करके यह 4-4 है इसको ले करके बस आप यह 4-4 को नहीं ले सकते हैं क्योंकि 4 is equal to 4 है तो समझ गया होगे मेरी बात को यहाँ पर क्या structure बन सकता है कभी इस तरह की triangle बन जाए तो this is called the lower triangular matrix आप upper triangular और lower triangular को explain कर सकते हैं समझ सकते हैं कि कैसे बन सकता है क्या process यहाँ पर general identification based question बनते हैं आपको देख करके judge करना पड़ता है पहचान करनी पड़ती है which one the upper triangular और lower triangular इसको decide करने की responsibility आपकी है अगर हम समझ पाएं है तो हम इसको समझा सकते हैं बता सकते हैं कि क्या ऐसी requirement होती है कैसे हम समझ पाते हैं इसी में हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो हम आपको बताएंगे about the transpose of the matrix transpose upper matrix कोई भी matrix है उसके transpose की बात की जाए तो थोड़ा सा explanation समझेगा माली जी मेरे पास एक matrix है A A का अपना एक order होगा जाहिर सी बात है यह हम क्रासियन सपोज करिए अगर हम इसका transpose बनाएं अगर हम इसका एक transpose बनाएं तो transpose को हम declare कैसे करेंगे पहले explain कैसे करेंगे मैं आपको बता दो that will be A की power T मतलब जनरल जो explanation होता है A की power T से इसको हम लोग transpose generate करते हैं मैं आपको बता दो इसका जो order बन कर आएगा अगर इसका M cross N है तो इसका order यहाँ पर N cross N हो जाएगा यहाँ पर N होगा और यहाँ जाकर यहाँ पर into N हो जाएगा समझेगा N cross N हो जाएगा मतलब order reverse हो जाएगे order तुरंद बदल जाएगे मतलब एक चीज हम समझ जाए कि अगर इसका कोई element A of IJ है तो इसका जो element होगा वह A of J I के equal होगा मतलब जो A of IJ है वह actually A of J I के equivalent हो जाएगा उसके समझ जाएगा मतलब आप सीधा सीधा समझ सकते हैं कि हम order को ही change कर देते हैं तो जाकर के हमको transpose find होता है transpose मिलता है मैं एक example लेता हूँ मैंने एक example लिए 2 cross 3 matrix बनाया मैंने लिखा 2 है 5 है 7 है 3 है 4 है 5 या हम कह सकते हैं 3 है 4 है 1 है एक matrix है आप देख पार एक A है इसका order क्या है बताएग 2 cross 3 है मुझे कहा जाए कि A की power T मतलब transpose आप A be required to get the transpose आप A अगर इसका order 2 cross 3 है तो जाहिर सी बात जो A की power T बनेगा उसका order 3 cross 2 होगा जो मैंने अभी बताए उसके भिहाब पर बनाने का system क्या है मैंने कहा कि अगर locations की बात करें तो यह A11 है A12 है A13 है A21 है A22 है A23 है तो order हम से मज रहे है अब हम elements को change करें जैसे उसकी location को 11 तो agitive रहेगा तो 11 क्या हो जाएग A11 मैंने का जो 12 है वो 21 बन जाएगा तो 21 की position नहीं हो जाएगी 21 की position नहीं हो जाएगी इसी तरह से 13 मतलब ऐसे देखा जाए तो elements के बिहाब पर अगर हम लिखना सुरू करें elements के बिहाब पर हम कैसे reading कर सकते writing कर सकते देखिए यहाँ 2 हो जाएगा यह 5 यहाँ चला आएगा 1 3 3 1 हो जाएगा तो कहाँ चला जाएगा यहाँ चला जाएगा ऐसे जो 2 1 है 1 2 बन जाएगा मतलब यह 3 हो जाएगा यह 4 हो जाएगा यह 1 हो जाएगा तो आपने देखा यह 3 क्रास 2 की matrix बन गई तो row 1 become column 1 and row 2 become column 2, देखिए जो row 1 था वह column 1 बन गया और row 2 जो था वह column 2 बन गया, उसी तरह से column 1 become row 1 and column 2 become row 2 and column 3 become row 3, तो मतलब row interchange with the column, तो this matrix will call the transpose of matrix, अगर कभी मुझे requirements होई, एक matrix का transpose फाइन करने की, तो हम row और column को आपस में interchange कर देते हैं, तो this is the process to getting the transpose of a matrix, कभी भी ऐसी कोई जरूवत पढ़ जाए, तो हम लोग तुरन transpose find कर सकते हैं, जैसे एक example और में लेता हूँ, मैंने कहा, 1 है, 5 है, 3 है, 2 है, 1 है, 7 है, 2 है, 1 है, 7 है, 4 है, 2 है, 9 है, अभी तो माली जे मैंने 3 cross 3 लिया, तो जाहिर सी बात इसका transpose भी करेंगे, 3 cross 3 ही आएगा, लेकिन elements देखिए कैसे mention किये जाएंगे, यहाँ आपके पास A की power T देखिए कैसे होगा, row को column बनाए, तो 1, 5, 3, this row become column 1, this row become column 2, ऐसे drop करिए, 217, this row again become column 2, 4, 2, 9, तो हम row को column बना देते हैं, column को row बना देते हैं, तो automatically matrix अपने transpose की फार्म में आ जाती है, transpose बन परता हूँ देखिए, इसमें कुछ और चीज़े जैसे मैं बताता हूँ आपको about the symmetric matrix, symmetric matrix, generally symmetric को हम लोग समझें कि क्या होता है symmetric, जिसको हिंदी में अकसर समयमिती कहते हैं, एक value अगर दूसरे के about हो, that is called symmetric, like this hand is symmetrical to this hand, exactly hold to each other, एक दूसरे को फिट हो जा रहा है, तो symmetrical है, कभ symmetrical to each other, कुछ alphabetical symbol जैसे A होता है, इसकी symmetry देखी A होता है, काट दिया तो fold कर तो बराबर, B है तो इसकी symmetry बन सकती है, C है इसकी symmetry बन सकती है, D है तो इसकी भी बन सकती है, E है तो इसकी भी बन सकती है, F की symmetry नहीं बन सकती, कहीं से काट ये क्या fold होगा नहीं होगा, तो symmetry का मतल अब ही होगे एक दूसरे के उपर exactly fit हो जाना तो एक दूसरे के symmetrical कहलाना होता है rectangle की symmetry बनाते है, square की symmetry बनाते है symmetry अगर हम किसी एक matrix की बनाएं तो उसके लिए सबसे पहले required condition हो कि जो matrix की symmetry हम बना रहे हैं या symmetry जिसका find करें वो हम matrix हमेशा और हमेशा square होना चाहिए this is only for square matrix केवल square matrix के लिए होता है अगर square matrix है तभी उसकी symmetric find करी जा सकती अधरवाइज नहीं की जा सकती है अगर मालो मेरे पास एक square matrix है एक जिसका order सपोच करी या n cross n है या एनत order की एक matrix है क्योंकि order भी change नहीं होगा जैसे अभी पिछला हमने देखा था 3 cross 3 का था तो आप देखा कि 3 cross 3 agitives रह गया मुझे अगर हम लोग A हमारे पास है मैं इसका transpose निकालू मैं इसका transpose निकालू वो भी सपोच करी order या नहीं आएगा सिधी से बात जो order इसका है वही order इसका आएगा हमने कहा if A is equal to A की power T A is equal to A की power T अगर A is equal to A की power T तो we can say that A of IJ is equal to A of Ji मतलब हम कह सकते हैं कि अगर कोई matrix अपने transpose की equal है so this matrix is called symmetrical to each other मतलब एक दूसरे के symmetric हो जाती है एक matrix अगर अपने transpose की equal है तो दोनों आपस में symmetric matrix कहलाती है ध्यान में रखिएगा इस सब्द को symmetric matrix का मतलब दोनों matrix को आपस में transpose होना जरूरी है अब जैसे example की बात में करूँ example की बात में करूँ ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग एक matrix मैंने लिखा A मैंने लिखा यहाँ पर minus 1 5, 3 मैंने लिखा 5, 3, 2, 4, 4, 7 का की is this matrix is a symmetric matrix तो हम check करते हैं हम इसका transpose करके सबसे पहले हमने इसका transpose फाइन किया हम देख कर नहीं लिखेंगे ध्यान में रखिएगा आप सभी लोग जो process बताया था कि interchange करना रोको column के साथ वही मैं करने जा रहा हूँ इसको उठाए ऐसे गिराए माइनस 1, 5, 3 देखें उठा के गिराया मैंने मैं देख के नहीं लिख रहा हूँ इसको उठाए ऐसे गिराए 5, 2, 4 इसको उठाए ऐसे गिराए 3, 4, 7 अब आप चेक कर लिए क्या दोनों equal हैं की नहीं है बैस equal हैं मैंने transpose किया जब आप 1, 1 था वही आप 1, 1 है जो आप 1, 2 है वही आप 2, 1 है जो आप 1, 3 था वही आप 3, 1 है तो ऐसे मैट्रिक्स को हम symmetric matrix कह सकते हैं जब मैट्रिक्स अपने transpose के exactly equal है मतलब order के साथ और elements के विहाब पर दोनों के विहाब पर रही है जिसको हम symmetric matrix कह सकते हैं एक और सब्द मैं यही पर आपको बता देता हूँ excuse symmetric matrix थोड़ा साथ दिजिएगा पस इसके बाद फिर हम लोग class रोग देंगे और फिर हम आगे की class जो अगले terms लिखे गए हैं उसको हम आगे explain करेंगे excuse symmetric matrix excuse symmetric matrix में भी सीधी से बात symmetric सब that है तो जाहिर से बात matrix हमेशा यहाँ पर square होनी चाहिए एक matrix अगर अपने negative आप transpose के equal है A is equal to minus A की power T so that matrix is called the skip symmetric matrix मतलब हमारे पास कोई matrix दी हो square हो उसका हम transpose find करें उसके सभी elements का negative मतलब उनका हम change करें sign के साथ मतलब सभी के बाहर minus लगाएं तो सब के sign को change कर दे तब जाकर के वह original matrix के equal हो पाए तो उसको हम इसके symmetric matrix कह सकते हैं मतलब आप समझेगा elements के हिसाब से अगर consider करें तो A of IJ is equal to minus A of J आप समझेगा पहले elements का transpose करिए या ऐसे कह सकते elements को order के हिसाब से change करिए change करने के बाद उनका उनके बाहर minus लगाई है मतलब उनकी sign का परिवर्तन करिए तब जाके अगर original matrix के equal हो तो उसको हम इसके symmetric कह सकते हैं जैसे example के तोर पे देखिए एक matrix मैंने लिया A मैंने लिखा 0 minus 1 3 1 minus 3 0 5 minus 5 0 मैंने एक देखिए 3 क्रास 3 matrix बना दी अब इस 3 क्रास 3 matrix में हम लोग अगर जब इसका transpose करने गए एक ही poverty देखिए कैसे निकलेगा आप रोग को कॉलम बनाओ तो 0 minus 1 3 इसको उठा के ऐसे गिराईए 1 0 5 इसको उठा के ऐसे गिराईए minus 3 minus 5 0 अब हमारे पास A की poverty आ गई है अब मैं आप से कहूँ कि what about minus A की poverty मतलब सब के sign बदल दीजिए तो 0 का sign तो कोई change ही नहीं 1 become minus 1 minus 3 become plus 3 minus 1 become plus 1 0 become 0 minus 5 become plus 5 3 become minus 3 5 become minus 5 and 0 become 0 अब आप एक बार check कर लो match करा लो क्या दोनों equal है की नहीं equal है तो this matrix कैसे equal है देखिए adjective जो ही आ रहा है इसका मतलब this matrix is skip symmetric matrix क्यों? क्योंकि इसके transpose का negative इसके original matrix के equal है so this is called the skip symmetric matrix मैंने यहाँ पर काइंट्स तक discussion किया है जिसके types है उसको मैंने आपको समझाया है क्योंकि long lecture में चीज़े जो है उतनी ज़्यादा आप graphs नहीं कर सकते हैं हलाकि जब हम लोग इसको course में लेके चलते तो आपको उतने हिसाब से हम ready करते हैं कि आप अपनी preparation को उसी बिहाफ पर लेकर चले जैसे हम लोग जो actual requirements होती है public classes में लोग उतना ज़्यादा consider नहीं करते हैं इसलिए हम लोग भी लेक्चर को start करने की कोशिस करते हैं फिर भी एक गंटे का lecture है जिसमें मैंने आपको matrix का introduction दिया इसके types तक आपको समझाया starting में मैंने सिलसरे बार सारे points लिख रखके हैं जिसमें हमने आपको बताया कि किस-किस points को इसके अंदर गद पढ़ना होगा उन ही points को लेकर के हम आगे के lectures भी continue करेंगे मुझे पूरा भरोसा है कि आपने चीजों को समझा है consider किया है जो एक सही process है उसको आपने grabs करने की कोसिस करिए और मैंने बताने की कोसिस करिए मैं hope सो कि मैं अपने aim में successful रहा हूँ या मैं बता सका हूँ आप सबी को और इसी तरह से मैं आगे के session भी आप से continue करता रहूँगा आज की class में यही पर रोग दूँगा फिर से मैं एक बार उन सभी का धन्यवाद करूँगा जिन्होंने हम पर भरोसा किया है उनके भरोसे को हम तूटने नहीं देंगे इतना ध्यान में रखिएगा मैं आपने अगर हम पर भरोसा किया तो मेरी जो जिम्मिदारी है मैं उसको पूरी तरह से निर्वाद करूँगा अगर मैंने इस steps को प्लान किया है मैंने आपकी TGT PGT badges को start किया है तो मैंने इसलिए start किया क्योंकि मैं अच्छे से समाप्त कर सकता हूँ अगर मेरे अंदर या मुझे ऐसे थोड़ी सी भी doubt अपने अंदर होती कि मैं चीजों को proper बेमेफेनिस नहीं कर पाऊंगा तो मैं बिल्कुल start नहीं करता मैं कर सकता हूँ इसलिए मैंने start किया है और मैं पूरा भरोसा दिलाता हूँ अंतर तक आप पूरी तरह से रेडी रहेंगे एक्जाम के लिए और अपने एम को सुनिश्चित करने के लिए जो आपने प्लान किया है कि हम एक selection ले पाएं उस selection में आप अपने एक पद को सुनिश्चित करने के लिए इस बात कि मैं अपनी तरफ से पूरी मिला हुआ है उस schedule के तहत कच्छा है आज से आपकी batch में app के through आपको प्राप्त होती रहेंगी आपको और भी जनकारी अगर लेनी है संस्थान के प्रती, courses के प्रती, अपने बिसे के प्रती तो आपको scrolling में जो numbers दिये गए हैं उस number पर आप phone कर सकते हैं phone करके संस्थान से जोड़ने का process, चीजों को समझने का system, सारी चीजों की बारे में जनकारी आप संस्थान में 10 बज़े से 7 बेर तक की जो एक timing दी गई उसके अंदर गताब कर सकते हैं Thank you so much, बहुत बहुत दन्यवाद, Thanks Lord